प्रिय दर्शकों, हमारे चैनल में वापस स्वागत है। आज हम ईशा उपनिषद के चौथे श्लोक पर चर्चा करेंगे, लेकिन शुरू करने से पहले कृपया ईशा उपनिषद श्लोक एक, श्लोक दो, श्लोक तीन, ईशा उपनिषद का परिचय और वेदांत का परिचय पर पिछले सत्र देखें अगर आपने अभी तक नहीं देखा है। और चिंता ना करें, आपकी सुविधा के लिए इन सत्रों के लिंक विवरण में और स्क्रीन के ऊपरी दाएं कोने में दिए गए हैं। साथ ही लेटेस्ट अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आप हमें फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम और कू ऐप पर फॉलो कर सकते हैं। लिंक और क्यू आर कोड स्क्रीन पर दिए गए हैं। तो चलिए बिना देर किए श्लोक का पाठ करते हैं। अनेजदेकं मनसो जवीयो नैन देवा आप्नुवन् पूर्वमर्षत् तद्धावतो अन्नानत्येति तिष्ठत् तस्मिन्नपो मातरिश्वा दधाति। Hindi में अनुवाद करते हैं। ये अचल है लेकिन मन से भी तेज है। देवता भी इससे आगे नहीं निकल सके क्योंकि ये हर चीज के आगे दौड़ता है। स्थिर होने के बावजूद ये सभी धावकों से आगे निकल जाता है। वहाँ से ये जीवन के नियंत्रक यानी हवा और पानी को नियंत्रण करता है। मैं आपको एक कहानी सुनाता हूँ। एक महासागर में छह दोस्त थे। उनमें से नेता एक सेल्फिश थी। इसका नाम मन था। मन ने देखा कि एक सीमा रेखा है जहां आकाश समुद्र से मिलता है। वह सोचता था कि महासागर उसका प्रतिद्वंदी है। महासागर का नाम चेतन था। मन सोचता था कि अगर वह उस रेखा को पार कर गया तो चेतन उसे कभी पकड़ नहीं पाएगा, क्योंकि चेतन आकाश में प्रवेश नहीं कर सकता। वह एक आजाद पंछी की तरह उड़ेगा और वहां आकाश में नए पंछी मित्र बनाएगा। उसने अपने दोस्तों को इस विचार के बारे में बताया। उनके दोस्तों को ये आइडिया पसंद आया। उनके दोस्तों में दृष्टि नामक एक सुंदर उड़ने वाली मछली, श्रवण नामक एक ब्लैक मार्लिन, गंध नामक एक डॉल्फिन, स्वाद नामक एक ऑक्टोपस और स्पर्श नामक एक कछुआ था।
उन्होंने इसे और मजेदार बनाने और चेतन को भी चुनौती देने के लिए दौड़ में शामिल होने का फैसला किया। उन्होंने ये भी तय किया कि जो आकाश में प्रवेश करने के लिए सबसे अंत में खड़ा होगा वह दूसरों को एक पार्टी देगा। अगले ही दिन सभी मित्रों मिल गए और भव्य दौड़ प्रारंभ हो गई। मन इतना तेज था कि दौड़ शुरू होने के बाद दूसरे उसे देख ही नहीं पाए। वह ये जानकर बहुत खुश हुआ कि चेतन ने शुरू ही नहीं किया था जब वह दस मील पार कर गया था। दृष्टि मन के पीछे थी, श्रवण दृष्टि का पीछा कर रहा था। अंत में स्वाद और स्पर्श धीरे धीरे आ रहे थे, लेकिन चेतन ने शुरू करने की जहमत नहीं उठाई। वह लहरों से खेलने में व्यस्त था। सभी खुश थे कि चेतन को सबको पार्टी देनी पड़ेगी, लेकिन जब भी मन पानी से बाहर आता है तो उसे सीमा रेखा ज्यों की त्यों ही मिलती है। ये कभी नहीं बदला। वह रेखा तक पहुंचने के लिए जितनी तेजी से तैर सकता था तैरा, लेकिन वह सफल नहीं हो सका। सीमा रेखा को छू ही नहीं सका। कई कोशिशों के बाद आखिरकार वह कोशिश करते करते थक गया और अपने दोस्तों का इंतजार करने लगा। एक एक करके सारे दोस्त वहां आ गए। सब थक भी गए थे। मन समझ गया कि उस रेखा तक पहुंचकर आकाश में प्रवेश करना असंभव है। वह अपने दोस्तों से तेज हो सकता है, लेकिन हमेशा चेतन से पीछे रहता है। उसने चेतन के सामने आत्मसमर्पण कर दिया। तब चेतन ने मन का अज्ञान दूर किया। चेतन ने मन से कहा कि वह समुद्र में हर जगह है, उसमें कोई सीमा रेखा नहीं है। तुम और तुम्हारे मित्र मुझसे प्रकट हुए हैं और मुझ में ही समा जाओगे। मैं तुम्हारे जन्म से पहले भी यहाँ था और तुम्हारे मरने के बाद भी रहूंगा। मैं इस महासागर में सब कुछ नियंत्रण कर रहा हूं।
मैं तुम्हारा घर हूं, मैं तुम्हारा खेल का मैदान हूं, मैं तुम्हारा अन्नदाता हूं, मैं तुम्हारी मां हूं, मैं तुम्हारा दोस्त हूं। ये कहकर चेतन ने खुशी खुशी उन सभी को गले लगा लिया और मन और उसके दोस्तों को एक पार्टी दी। मन का अहंकार पूरी तरह से नष्ट हो गया था और वह अपने सच्चे स्वरूप से मिल पाया। चेतन की तरह आत्मा वह है जो कहीं भी गतिमान नहीं है, लेकिन सबसे तेज है। किसी भी चीज से भी तेज जिसे हम इस दुनिया में सबसे तेज समझते हैं। इस दुनिया में सबसे तेज क्या है? उत्तर है प्रकाश। प्रकाश से तेज क्या है? सोचिए। हाँ, वह विचार या कल्पना है, या एक शब्द में मन, जो विचार और कल्पना दोनों का स्वामी है। श्लोक किसी ऐसी चीज के बारे में बात कर रहा है जो उससे भी तेज है, लेकिन चलती नहीं है। एक अर्थ में विचार भी अचल है, लेकिन सभी भौतिक वस्तुओं से तेज है। समान गुण। आत्मा एक है और हमारी कल्पना से परे हर जगह फैली हुई है। तो ये आपके सोचने से पहले था और आपके शरीर और मन को एक पहचान मिलने से पहले भी था। वेदों में देवता अग्नि, जल, वायु, सूर्य आदि प्राकृतिक शक्तियां हैं। ये सभी प्राकृतिक शक्तियां चेतना के उस सागर में मौजूद है। ये चेतना तब भी थी जब ये शक्तियां मौजूद नहीं थी। जैसा कि पिछले श्लोक कह रहे थे, ज्ञान स्वयं को जानना है। उस दृष्टि से हम अपने ज्ञानेंद्रिय द्वारा स्वयं को जान सकते हैं। यहाँ हम इंद्रियों को देवता मान सकते हैं। इंद्रियां इतनी तेज होती है कि कोई सोच भी नहीं सकता। कोई आपको छूता है तो तुरंत मस्तिष्क को संकेत मिल जाता है, लेकिन वे इंद्रियां आपके मन जितनी तेज नहीं है। फिर वह चेतना से तेज कैसे हो सकती है? ये कहना गलत नहीं होगा कि आत्मा को इंद्रियों से नहीं जाना जा सकता है। उसके कारण आप देखेंगे कि आध्यात्मिक साधनाएं इंद्रियों को नियंत्रण करने की बात करती है और सारी ऊर्जा जो इंद्रियों के माध्यम से बाहर प्रवाहित हो रही है उन्हें भीतर की ओर प्रवाहित करने की बात करते हैं। योग और ध्यान इसमें हमारी मदद करते हैं।
फिर अपने मन को, मन की शक्ति का उपयोग करके आप आत्मा की दुनिया की यात्रा कर सकते हैं। दुर्भाग्य से मन भी वहां नहीं पहुंच सकता क्योंकि यह मन से तेज है। तो अंतिम चरण है मन को रोकना, विचारहीन होना और स्वयं बनना। जब कोई उस अवस्था में पहुंच जाता है तब वह समाधि में होता है। फिर आत्मा और ब्रह्म में कोई भेद नहीं रह जाता। अब कहानी से रिलेट करें। दृष्टि, श्रवण, गंध, स्वाद और स्पर्श हमेशा मन के पीछे थे और मन चेतन से आगे नहीं निकल सका। हालांकि वह दूसरों की तुलना में तेज था। अंत में मन ने चेतन के सामने आत्मसमर्पण कर दिया। जब उसने आत्मसमर्पण कर दिया तो चेतन ने उसका अज्ञान दूर कर दिया। क्योंकि ब्रह्म सर्वव्यापी है, इसलिए ये स्थिर है और स्थिर होने के कारण ये सभी धावकों को पीछे छोड़ देता है, चाहे वो प्रकाश जैसी भौतिक शक्तियां हो या इंद्रियों जैसी प्राकृतिक शक्तियां हो या मन जैसी सूक्ष्म शक्ति हो। आप यहाँ कहानी से संबंधित कर सकते हैं। चेतन ब्रह्म है और मन मन है। मन चेतन की सीमा रेखा देख सकता है पर पहुंच नहीं सकता, क्योंकि चेतन का जल सर्वत्र है। बिना रेस शुरू किए ही चेतन ने रेस जीत ली। अंतिम पंक्ति है, ब्रह्म स्थिर रूप से सब कुछ नियंत्रण कर रहा है। जीवन के लिए हमें हवा की जरूरत है, इसलिए ये जीवन का स्वामी है। हमें पानी की आवश्यकता इसलिए है क्योंकि हमारे शरीर का साठ परसेंट हिस्सा पानी से बना है। जल के बिना हम तीन दिन से अधिक जीवित नहीं रह सकते और वायु के बिना हम चार मिनट से अधिक जीवित नहीं रह सकते। सभी प्रजातियां इन्हीं दो प्राकृतिक शक्तियों पर आश्रित है। यहाँ तक कि जीवन की शुरुआत भी पानी में सिर्फ एक कोशिका के से हुई थी। हवा में मौजूद अलग अलग गैसें पानी बनने के लिए जिम्मेदार थी और फिर हवा और पानी के इस्तेमाल से एक कोशिकीय जीव अस्तित्व में आए और बाद में विकास के जरिए लाखों प्रजातियों का जन्म हुआ।
ये सभी चीज़ें उस सार्वभौमिक चेतना या ब्रह्म के कारण संभव हुई। वह ब्रह्म हर जगह, हर जीवन में, हर कोशिका में है। हर एक जीवन के लिए वह स्वयं या आत्मा है। हालांकि सब कुछ विभिन्न प्रकार की भौतिक घटनाओं के माध्यम से हो रहा है, लेकिन चेतना के बिना कुछ भी संभव नहीं था और ना ही संभव है। अंत में आत्मा अचल है, एक है और हर जगह फैली हुई है। आप इंद्रियों या मन के माध्यम से अपने सच्चे स्वयं या आत्मा को नहीं जान सकते। एक निश्चित सीमा तक स्वयं को जानने की आपकी यात्रा में मन आपकी मदद कर सकता है। उसके बाद आपको समर्पण करना होगा और स्वयं को जानने के लिए स्वयं होना होगा। वह स्वयं चेतना या ब्रह्म है। बिना कुछ किए वास्तव में ये सब कुछ कर रहा है, क्योंकि इसने ब्रह्मांड को प्रज्वलित किया और सब कुछ एक भौतिक घटना के रूप में होने लगा, चाहे वह बिग बैंग हो या विकास। ये श्लोक उन लोगों के दावों को भी खारिज करता है जो भगवान को देखने या भगवान की आवाज़ सुनने का दावा करते हैं या किसी भी ध्वनि को भगवान से जोड़ते हैं या गहरे ध्यान में एक मीठी गंध महसूस करते हैं और उसे भगवान से जोड़ते हैं या भगवान से स्पर्श प्राप्त करते हैं। इस प्रकार का अनुभव केवल एक भ्रम या मतिभ्रम का अनुभव या मन की एक ऐसी स्थिति है जहां कल्पना वास्तविकता से आगे निकल जाती है या एक सपने की तरह होती है। प्रिय दर्शकों, Universal Vedanta आंदोलन की इस यात्रा में हमारे साथ बने रहे। इस वीडियो को अपने दोस्तों और परिवारों के साथ शेयर करना ना भूलें। वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो। घंटी के निशान को दबाएं ताकि जब भी कोई भी नया सत्र या वीडियो जारी हो आपको सूचित किया जाए। यदि आपका कोई प्रश्न है या आपने विचार साझा करना चाहते हैं तो उसके लिए टिप्पणी अनुभाग का उपयोग करें। धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो। जल्द ही अगले वीडियो में मिलेंगे।